इस लेक्चर इस लेक्चर में रैंडम Restart Hill Climbing और simulated annealing local search algorithm के बारे में बताया गया। इससे पहले हमने देखा हिल क्लाइंबिंग के कुछ लिमिटेशंस थी। वो लिमिटेशंस ये थी कि सम टाइम हमारा एल्गोरिदम कहीं लोकल मैक्सिमम या लोकल मिनिमम पर स्टक हो जाता है। स्टक होने का मतलब ये है कि एल्गोरिदम कहता है कि यही मेरे पास सबसे मिनिमम वैल्यू है इस प्रॉब्लम से रिलेटेड। वो लोकल, हालाँकि वो लोकल मिनिमम होता है, वो उसको ग्लोबल मिनिमम के साथ रिप्लेस कर रहा होता है। या वो कहता है कि मेरे पास यही वाली वैल्यू जो है वो मैक्सिमम वैल्यू है पूरी के पूरी प्रॉब्लम की में, जबकि मैक्स मैक्सिमम वैल्यू कहीं और होती है। अब जैसे ये जो डायग्राम थी यहाँ पर, वो इसको कहेगा मैं, मैंने मैक्सिमम वैल्यू मुझे मिल गई है, जबकि मैक्सिमम वैल्यू ये वाली होगी, दूसरी पीक की होगी। तो इसका मतलब ये है कि वो लोकल मैक्सिमम पर ही स्टक हो गया है, ये लोकल मैक्सिमम है, यहीं पर स्टक हो जाएगा और एक्चुअल सोल्यूशन जो है, जो कि ग्लोबल मैक्सिमम है, वो फाइंड ही नहीं करेगा। तो जब यहाँ पर स्टक हो जाता है, ये एक बहुत बड़ी लिमिटेशन है हिल क्लाइंबिंग एल्गोरिदम की। जिस तरह यहाँ पर हमने देखा था कि वो एल्गोरिदम जो था वो लोकल मिनिमम पर स्टक हो गया था, ये मिनिमम वैल्यू है ना, वो लोकल मिनिमम को कह रहा है कि बस यहीं पर वो स्टक हो जाएगा, आपको फाइनल आउटपुट या फाइनल सोल्यूशन रिटर्न नहीं कर रहा। तो इन लिमिटेशंस को ओवरकम करने के लिए आ, कुछ स्ट्रेटजीज सी एल्गोरिदम है रैंडम Restart Hill Climbing जिसको हम कहते हैं, एक है सिमुलेटेड एनीलिंग और एक है लोकल बीम सर्च। इस वीडियो में मैंने रैंडम Restart Hill Climbing के बारे में बताया है और सिमुलेटेड एनीलिंग के बारे में बताया। Random Restart Hill Climbing algorithm ये कहता है कि आप इनिशियल स्टेट को चेंज कर दें। अगर आपको एक दफ़ा आप फेलियर हुआ आपको, आप दोबारा से कोई नई इनिशियल स्टेट बनाएं और फिर आप गोल को अचीव करें। अगर आपको गोल नहीं मिला, फेलियर हुआ, तो आप दोबारा से अपनी इनिशियल स्टेट को चेंज करें। इसके नेम से पता चला रैंडमली आप कोई भी नोड सेलेक्ट करें, रीस्टार्ट करें हिल क्लाइंबिंग, लाइक उसी वे में आप हिल क्लाइंबिंग को रीस्टार्ट करेंगे। In case of failure in first search, जब हम फर्स्ट सर्च करें और उसमें हमें फेलियर रिटर्न हो, restart with a different initial state, आप रीस्टार्ट कर दें with a different initial state. Keep repeating the procedure until h equals to hundred state is reach. अब यहाँ पर ये एच रेफर कर रहा है ह्यूरिस्टिक को और हंड्रेड ये है, ये एच इक्वल, ये ऑब्जेक्टिव फंक्शन है और जब तक आपको ये हंड्रेड स्टेट नहीं अचीव होती आप तब तक हिल क्लाइंबिंग जो एल्गोरिदम है उसको रीस्टार्ट करते जाएं, हर दफ़ा इनिशियल स्टेट को चेंज करते जाएं। अब इस डायग्राम में देखें इनिशियल वन जो है वो आ, सबसे पहले जो हमने इनिशियल स्टेट को सेट किया वो ये वाली है इनिशियल वन, फिर इनिशियल टू है, फिर इनिशियल थ्री है।
सबसे पहले हमने इनिशियल वन सेट की, ठीक है। अब ये ट्वेंटी वन था, इसके जो नेबर नोड्स है वो थे सेवनटीन, ट्वेंटी फाइव और थर्टी। हमने हाईएस्ट वाले नोड को सेलेक्ट करना है, हम थर्टी पर चले गए। अब थर्टी के बाद जो नेबर्स हैं वो है ट्वेल्व और फोर्टी फाइव। हमने हाईएस्ट नेबर को सिलेक्ट करना है, वो है फोर्टी फाइव। फोर्टी फाइव पर हम जाएंगे तो सेवनटीन इसका नेबर है और सेवनटीन जो है वो इससे स्मॉल है, तो ये लोकल मैक्सिमा हो जाएगा। जब वो कहेगा यही वाली मैक्सिमम वैल्यू है और मुझे यहीं पर टर्मिनेट हो, हो जाना चाहिए। ये Hill Climbing Algorithm का कॉन्सेप्ट था। फिर हमने वो यहीं पर स्टक हो जाएगा। इस चीज़ को ओवरकम करने के लिए क्या किया, हमने एक और नई इनिशियल स्टेट बना ली, ये वाली इनिशियल स्टेट टू। अब यहाँ से दोबारा से हम हिल क्लाइंबिंग सर्च का एल्गोरिदम अप्लाई करेंगे। अब ट्वेल्व थी, ट्वेल्व से देखें थर्टी है और फिफ्टी टू इसके नेबर्स हैं। हमने हाईएस्ट वाली वैल्यू सेलेक्ट की, वो क्या थी, फिफ्टी टू। जब फिफ्टी टू के जो नेबर्स हैं वो है फिफ्टी वन और सेवनटीन, ये तो इससे स्मॉल है ना, तो यही लोकल मैक्सिमा है, वो यहीं पर ही स्टक हो जाएगा। कहेगा आए लाइक यही सोल्यूशन है मेरे पास फिफ्टी टू और इससे ऑनवर्ड्स इस पूरे ग्राफ में कोई भी हाईएस्ट वैल्यू नहीं है। लाइक ये वाली इनिशियल स्टेट भी ठीक नहीं है। हमने एक और इनिशियल स्टेट सेट की, वो थी थर्टी सेवन। अब थर्टी सेवन के जो नेबर्स हैं वो कौन से हैं, थर्टी फोर है और सिक्सटी टू है। तो हम यहाँ से सिक्सटी टू को सिलेक्ट करेंगे क्योंकि वो इससे हायर है। सिक्सटी टू पर जाएंगे, सिक्सटी टू का जो नेबर है वो है सेवेंटी, सेवेंटी जो है वो सिक्सटी टू से हायर है, वो यहीं पर ट्रेवर्स करेगा। Then seventy का जो नेबर है वो है सेवेंटी फाइव और हंड्रेड। अब हंड्रेड की वैल्यू हाईएस्ट है एज कंपेयर टू सेवेंटी फाइव, तो वो इसको चूज़ करेगा और ये ग्लोबल मैक्सिमम है, लाइक इस पूरे ग्राफ में हाईएस्ट वैल्यू है, तो इसका मतलब ये हमें रिजल्ट मिल जाएगा। तो जो हिल क्लाइंबिंग में प्रॉब्लम आया था, लोकल मैक्सिमम पे स्टक हो जाना या लोकल मिनिमम पे स्टक हो जाना, उसको हम ओवरकम कर सकते हैं by random restart hill climbing algorithm के थ्रू, जिसका कॉन्सेप्ट ये कहता है कि आप दोबारा से Hill Climbing Algorithm को रीस्टार्ट करें और इनिशियल स्टेट को हर दफ़ा चेंज करते जाएं, अनलेस आपको आपका जो मैक्सिमम वैल्यू या जो करस्पॉन्डिंग मिनिमम वैल्यू है आप वो अचीव ना कर लें। If each hill climbing search has probability P of success, अगर आपके हिल क्लाइंबिंग सर्च एल्गोरिदम की सक्सेस प्रोबेबिलिटी पी है तो नंबर ऑफ रीस्टार्ट्स जो हैं वो वन बाई पी होंगे। इसके बाद है सिमुलेटेड एनीलिंग सर्च, इसको हम स्टोकेस्टिक हिल क्लाइंबिंग भी कहते हैं। सिमुलेटेड एनीलिंग सर्च में सबसे पहले हमें एनीलिंग का मीनिंग पता होना चाहिए। What does the term annealing mean? Annealing का मतलब ये है, ये एक टर्मिनोलॉजी है जो मेटलर्जी में या मैकेनिकल में या मटेरियल साइंस में यूज़ होती है।
Annealing is a process एक प्रोसेस है जिसमें आप मेटल्स को या ग्लास को मोल्ड करते हैं नई फॉर्म में हाई टेम्परेचर पर हीट करेंगे, उसके बाद उसको ग्रेजुअली जो है आप उसको कूल करेंगे और फिर आप उसको नई फॉर्म में प्रेजेंट करेंगे। लाइक एनीलिंग में हम मोल्ड करते हैं आ, किसी मेटल को या किसी ग्लास को मोल्ड करने के लिए हम उसे हाई टेम्परेचर पर हीट करेंगे then उसको कूल करेंगे ठीक है? तो सिमुलेटेड Annealing सर्च का कॉन्सेप्ट ये कहता है कि हम लोकल मैक्सिमा या लोकल मिनिमा का जो इशू था हिल क्लाइंबिंग में उसको हम ओवर करते हैं ओवरकम करते हैं by allowing some bad move but gradually decrease their frequency. Select करेंगे नेबर कोई भी रैंडमली ठीक है? If better than current go go there like अगर हमारा जो नेबर है वो बेहतर है तो हम उसी तरफ़ मूव कर जाएँगे otherwise go there with some probability नई स्टेट पर आप फिर भी मूव करेंगे, लेकिन किसी प्रोबेबिलिटी के साथ। वो प्रोबेबिलिटी किस तरह से कंप्यूट करनी है, आगे बताई हुई है। Probability goes down with time similar to temperature cooling probability जो है वो विद रिस्पेक्ट टू टाइम हम कंप्यूट करते हैं, जिस तरह से एनीलिंग में टेम्परेचर कूलिंग का एक प्रोसेस होता है। एनीलिंग में सिमुलेटेड Annealing को हम एनीलिंग के साथ किस तरह से रिलेट करते हैं या हिल क्लाइंबिंग के साथ किस तरह रिलेट करते हैं, इसका कॉन्सेप्ट ये कहता है कि जैसे हम मेटलर्जी में या कोई भी मेटल को हम हीट करते हैं तो हम एक टेम्परेचर सेट करते हैं मैक्सिमम टेम्परेचर उस मैक्सिमम टेम्परेचर तक हमने हीट करना है और फिर सेट ऑफ़ इंटरवल्स और आफ्टर सम टाइम हम पर्टिकुलर टेम्परेचर पर उसकी डिफरेंट शेप्स को ऑब्जर्व करके मॉनिटर करते हैं। तो इस तरह से ये कॉन्सेप्ट रिलेट करता है हिल क्लाइंबिंग के साथ। सिमुलेटेड Annealing सर्च हमें कहती है कि आप इनिशियलाइज करें करंट को एज अ स्टार्टिंग स्टेट जो भी आपकी इनिशियल स्टेट है for i equals to one to infinite if T of i equals to zero तो आप रिटर्न कर दें करंट। आपने नेक्स्ट जो है वो जनरेट करना है सक्सेसर डेल्टा आप कंप्यूट करेंगे वैल्यू ऑफ़ नेक्स्ट जो आपका नेक्स्ट कोरस्पॉन्डिंग सक्सेसर है, उसको आप माइनस करेंगे करंट के साथ। अगर डेल्टा पॉजिटिव है तो आप करंट को रिप्लेस कर देंगे नेक्स्ट अगर डेल्टा पॉजिटिव है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये कि जो नेक्स्ट वाली वैल्यू है वो बड़ी है, नेक्स्ट नोड की वैल्यू बड़ी है। तो अगर वो वाली वैल्यू बड़ी होगी तो हम रिप्लेस कर देंगे करंट को नेक्स्ट के साथ। और अगर नेक्स्ट वाली वैल्यू छोटी है तो हम उसको रिप्लेस करेंगे with probability of del T of i के साथ। तो हम किसी स्मॉल वैल्यू के साथ उसको रिप्लेस करेंगे। तो इस तरह भी हमारा जो ग्राफ है वो स्टक नहीं होगा। हिल क्लाइंबिंग वाला जो ग्राफ है वो स्टक नहीं होगा, वो हमारे पास स्टिल मूवमेंट करेगा, लेकिन डाउनवर्ड डायरेक्शन में जाएगा और पाथ को सर्च करेगा।
इसके इलस्ट्रेशन इस तरह से है, जैसे यहाँ पर है ना, हम नेक्स्ट स्टेट आइडेंटिफाई करेंगे, अगर तो नेक्स्ट वैल्यू स्मॉल है तो वो डाउनवर्ड जाएगा और अगेन पाथ सर्च करेगा। ये इसका कॉन्सेप्ट कहता है सिमुलेटेड Annealing का कि हम नेक्स्ट वाली वैल्यू को आइडेंटिफाई करेंगे, अगर तो नेक्स्ट स्मॉल है तो हम प्रीवियस जो है उसकी बैकवर्ड डायरेक्शन में मूव करेंगे, लेकिन हमारे पास ग्राफ में फ्लो रहेगा। और अगर हमारे पास नेक्स्ट ग्रेटर है तो हम ज़ाहिर है नेक्स्ट की तरफ मूव कर जाएंगे। ये कॉन्सेप्ट है सिमुलेटेड Annealing का। सो, इस तरह से सिमुलेटेड Annealing का जो कॉन्सेप्ट था इसने ओवरकम किया Hill Climbing सर्च के जो लिमिटेशन थी कि आपके पास अगर तो लोकल मैक्सिमा या लोकल मिनिमा आ जाएगा तो वो नेक्स्ट वाली वैल्यू को आइडेंटिफाई करेगा, अगर नेक्स्ट वैल्यू बेटर नहीं है तो वो प्रीवियसली प्रीवियस डायरेक्शन में डाउन बैकवर्ड डायरेक्शन में ऑप्टिमल सोल्यूशन फाइंड करेगा।